हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ई एल थॉर्नडाइक के trial and error theory के बारे में, यानी कि प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस theory को किसने दिया था? इस theory को दिया था ई एल थॉर्नडाइक ने, जो कि अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे। इनका जन्म अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी 1949 में। तो प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत, अगर आप समरी की बात करें ना कि इसका मतलब क्या होता है और इसको बीएड में पढ़ाया क्यों जाता है, तो इस सिद्धांत के के द्वारा थॉर्नडाइक ये कहना चाहते हैं कि जब कोई टीचर बच्चे को पढ़ाए ना तो बच्चे को खुद से करने पे जोर दे, यानी कि ये सिद्धांत यही कहता है, नाम ही है trial and error, प्रयास एवं त्रुटि। कहने का मतलब है कि जो भी अधिगम करता है ना, जो भी सीखने वाला है, वो ज़्यादा से ज़्यादा गलतियाँ करेगा और जितनी ज़्यादा गलतियाँ करेगा उसके सीखने की संभावनाएँ उतनी ज़्यादा है, यानी कि बच्चे को खुद से करके सीखने पे जोर दिया जाए। इस theory को अन्य कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि कनेक्शनिज्म, संबंधवाद के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इसको जाना जाता है trial and error theory, जैसा कि बताया कि इस प्रयास एवं त्रुटि, ट्रायल एंड सक्सेस के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि प्रयास और सफलता का सिद्धांत भी कहा जाता है। इसके अलावा इसको कहा जाता है S R theory. S R theory मतलब स्टिमुलस और रिस्पॉन्स theory, यानी कि उद्दीपक और अनुक्रिया सिद्धांत भी कहा जाता है। इस theory में ना एक वर्ड बार बार आपको सुनने को मिलेगा, पहले उसको सुन लीजिए कि होता क्या है। उद्दीपक का मतलब क्या होता है? उद्दीपक का मतलब होता है कोई एक ऐसी चीज़, कोई एक ऐसी वस्तु जो आपको बाध्य करे किसी कार्य को करने में, यानी कि किसी एक्शंस को करने में आपको क्या करे, बाध्य करे। और ये उद्दीपक कोई भी चीज़ हो सकती है, मैं भी हो सकता हूँ, आप भी हो सकते हैं, कोई, कोई भी एक संज्ञा, कोई भी एक ऑब्जेक्ट उद्दीपक हो सकता है। एग्जाम्पल, वो गाना सुना था आपने, क्या कौन सा, मुस्कुराने की वजह तुम हो, गुनगुनाने की वजह तुम हो। तो ये जो मुस्कुराने की वजह, वो जो लड़की होती है वो क्या होती है, उद्दीपक होती है, जिसकी वजह से ये बच्चा क्या कर रहा होता है, मुस्कुरा रहा होता है, ठीक है। तो ये उद्दीपक होती है, इसकी वजह से ये लड़का मुस्कुराता है, तो ये कौन सा हो गया, अनुक्रिया करता हो गया भाई, ठीक है। अनुक्रिया करता है, जो क्या करता है, अनुक्रिया करता है, रिस्पॉन्स करता है, और इन दोनों के बीच में एक संबंध स्थापित हो जाता है। तभी तो आगे जाके कहता है कि जिया जाए ना जाए ना, जो भी हो। तो उद्दीपक का मतलब होता है कि एक ऐसी वजह जो आपको बाध्य करे कोई अनुक्रिया करने में, कोई रिस्पॉन्स करने में, ठीक है। तो थॉर्नडाइक ने एक बड़ा ही बेहतरीन एक्सपेरिमेंट किया था इस कुछ चीज़ को सिद्ध करने के लिए, और उन्होंने कई जानवरों पे ये एक्सपेरिमेंट किया था, जैसे कि मछली पे किया था, बिल्ली पे किया था, मुर्गी पे किया था और मंकी पे किया था, यानी कि बंदर पे किया था। लेकिन जो सबसे फेमस उनका एक्सपेरिमेंट है वो, वो बिल्ली पे है, ठीक है। तो उस बिल्ली के एक्सपेरिमेंट के बारे में जानते हैं, ठीक है। उसको तो गाइस देखते हैं कि थॉर्नडाइक ने ये प्रयोग कैसे किया था, ये एक्सपेरिमेंट कैसे किया था। इस प्रयोग में थॉर्नडाइक ने क्या किया, एक पजल बॉक्स लिया था। पजल बॉक्स के अंदर एक भूखी बिल्ली रख दी, भूखी बिल्ली, और ये जो पजल बॉक्स था वो कम्प्लीटली क्या था, बंद था। ये, ये बस एक ही तरीके से खुल सकता था। इस पजल बॉक्स के अंदर एक क्लच था जिसको दबाने पे ये पजल बॉक्स खुल जाता था, ठीक है। भूखी बिल्ली को डाल दिया उस पजल बॉक्स के अंदर, जालिम नहीं, जालिम तो नहीं थे, एक्सपेरिमेंट था, ठीक है। और उसके बाहर एक मछली रख दिया।
मछली के स्मेल से ऑब्वियसली मछली कितनी पसंद है बिल्लियों को, तो उसके बाहर एक मछली रख दिया। मछली यहाँ पे उद्दीपक का काम करेगी, क्यों? क्यों इसको बाध्य करेगी कोई प्रतिक्रिया करने में, कोई अनुक्रिया करने में। तो हुआ भी यूँ ही, बिल्ली उस मछली को देखती थी, उसको खाने की लालच होती थी और वो बिल्ली उस मछली को पाने के लिए बार बार अनुक्रियाएं करती थी, कभी स्क्रैचेस करती थी, कभी वो जंप करती थी, वो बीच में ही कूदती रहती थी, कोई कई अनुक्रियाएं करती थी। और उस, जैसे कि मैंने बताया कि उस पजल बॉक्स में एक क्लच था जिसको दबाने से क्या होता था, वो पजल बॉक्स खुलता था और वो बिल्ली बाहर आ सकती थी। तो ऐसे ही कई गलत अनुक्रियाओं के बीच में एक बार क्या हुआ, अचानक से उसका पैर उसके क्लच पे चला गया और वो गेट खुल गया और बिल्ली बाहर आई और मछली को खा गई। इसी अनुक्रिया को बार बार करने से, बार बार दोहराने पे थॉर्नडाइक ने क्या ऑब्जर्व किया कि जो उसकी त्रुटि थी ना, जो उसका एरर था, उसके नंबर्स कम होने लगे। यानी कि पहली बार सौ ट्राई करने के बाद उसका पैर पड़ा था, अगली बार 80, 70, 60, ऐसे जो नंबर्स ऑफ एरर थे वो कम होने लगे। जो त्रुटियों की संख्या थी वो क्या होने लगी, कम होने लगी। और एक वक्त ऐसा आया कि बिल्ली बाहर निकलने के लिए ना त्रुटियां ही करना बंद कर दी, यानी कि उससे एरर होता ही नहीं था, वो सीधा क्लच दबाती थी, बाहर आके मछली को खा जाती थी। तो इस इस सिद्धांत से और इस एक्सपेरिमेंट से क्या पता चलता है कि उद्दीपक यानी कि मछली और फिश, मछली और बिल्ली के बीच में क्या हो गया, एक संबंध स्थापित हो गया, यानी कि उद्दीपन और प्रतिक्रिया के बीच में एक संबंध स्थापित हो गया। बार बार गलती करने से वो सीख गई कि जब हम क्लच दबाएंगे तभी ओपन होगा ये पजल बॉक्स, और वो ऐसे जाके खा, वो मछली को खा सकती थी। इसीलिए ना वो क्या कहा था कि करत करत प्रयास सफल, जड़मत होत सुजान, और रसरी आवत जात से सर पर पड़त निशान, ऐसा कुछ था। यानी कि बार बार प्रयास करने से क्या हुआ, वो सीख गई कि इस क्लच को दबाने से ही क्या होगा, ओपन होगा, और वो ऐसे जाके खा सकती थी। तो मछली जो कि उद्दीपक था, इसको बाध्य करता था प्रतिक्रिया करने के लिए, और ये प्रतिक्रियाएं करती थी, और बार बार गलत प्रतिक्रिया यानी कि एरर करने पे, त्रुटि करने पे, वो उन दोनों के बीच में प्रतिक्रियाएं और उद्दीपक के बीच में एक संबंध स्थापित हो गया। वो सीख गई बात को कि क्लच दबाएंगे तभी जाके ये क्या होगा, वो ओपन होगा और वो मछली को खा सकती है। ठीक है दोस्तों, इस प्रयोग के बाद थॉर्नडाइक ने कुछ सीखने का नियम बताया था, law of learning बताया था। ये law of learning दो पार्ट में डिवाइड हो सकता है, पहला प्राइमरी लॉ यानी कि प्रमुख नियम, और दूसरा सेकेंडरी लॉ यानी कि गौण नियम। तो बात कर लेते हैं प्राइमरी लॉ की। प्राइमरी लॉ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार टेट में भी पूछा गया है कि थॉर्नडाइक ने सीखने के कितने प्रमुख नियम बताए, that how there are how many primary law according to the Thorndike. तो तीन नियम बताए थे। प्रमुख लॉ में कितने नियम थे, तीन नियम थे। पहला क्या था, law of readiness यानी कि तत्परता का नियम। दूसरा नियम क्या था, law of effect यानी कि प्रभाव का नियम। और तीसरा नियम था law of exercise यानी कि प्रयास का नियम। तो ये, ये law of exercise में इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। पहला लॉ ऑफ यूज़ और लॉ ऑफ डिसयूज़, यानी कि एक ऐसा नियम जिसका इस्तेमाल हो सके, जिसका, और लॉ ऑफ डिसयूज़ का मतलब एक ऐसा नियम जिसका इस्तेमाल नहीं किया जा सके। तो वन बाय वन बहुत शॉर्टली देख लेते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं एक स्पेसिफिक नोट्स एक बना के मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, ठीक है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। आप प्लीज़ उसको डाउनलोड करके पढ़ना, बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके लिए, ठीक है।
तो पहले देख लेते हैं तत्परता का नियम। इन्होंने ये कहा था कि कोई भी इंसान तब तक कोई चीज़ को नहीं सीख सकता जबकि वो खुद रेडी नहीं हो, यानी कि वो खुद मेंटली, फिजिकली, इमोशनली रेडी नहीं हो, यानी कि वो सीखने के लिए खुद तत्पर नहीं हो। ये इन्होंने कहा था। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बिल्ली का जो मैंने एग्जाम्पल लिया, मान लीजिए बिल्ली खाना ही नहीं चाहती, वो भूखी ही नहीं है, तो भाई वो कैसे रिस्पॉन्स करेगी, वो उद्दीपन को देख के उसको वो कैसे प्रतिक्रिया करेगी नहीं। यानी कि जो सीखने वाला है भाई वो भी क्या होना चाहिए, रेडी होना चाहिए, यानी कि वो तत्पर होना चाहिए। दूसरा उन्होंने क्या कहा था, law of effect, यानी कि प्रभाव का नियम, यानी कि प्रभाव भी होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे जो बिल्ली थी उसके लिए उद्दीपन क्या था, मछली था, ठीक है, तो वो मछली को देख के प्रतिक्रियाएं करने लगी। मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए बिल्ली को अगर बाहर हमने कुछ घास रख दिया या फिर कुछ चारा रख दिया या फिर एक ऐसी वस्तु रख दी जिसको बिल्ली खाती ही नहीं है, तो उसका उस पर प्रभाव ही नहीं पड़ेगा, तो वो प्रतिक्रियाएं ही नहीं करेगी भाई, वो रिस्पॉन्स ही नहीं करेगा, तो वो कैसे अनुबंधन होगा, फिर उद्दीपक और अभिकर्ता के बीच में कैसे संबंध स्थापित होगा, होगा ही नहीं। तो प्रभाव भी होना चाहिए। वो जो अधिगम करता है यानी कि जो बच्चा है वो ऐसी चीज़ हो जो वो सीखना चाहे, वो उसके, वो सीखने के लिए हो, तभी वो क्या करेगा, कुछ प्रतिक्रियाएं करेगा। और तीसरा law of exercise, यानी कि उसको करना पड़ेगा। अब मान लीजिए मछली भी हो और बिल्ली भूखी भी हो और प्रतिक्रिया ही ना करे, फिर तो उसके बीच में एक संबंध स्थापित नहीं हो सकता। इसलिए क्या होगा कि उसको प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा, उसको एक्सरसाइज भी करना पड़ेगा, उसको अभिक्रियाएँ भी करनी पड़ेगी। और जैसा कि मैंने बताया कि law of exercise में दो पार्ट है, पहला लॉ ऑफ यूज, दूसरा लॉ ऑफ डिसयूज, ठीक है। लॉ ऑफ यूज़ का मतलब कि जैसे कि उसके, उसके, उसकी प्रतिक्रियाओं में, उसकी अभिक्रियाओं में जो उसके इस्तेमाल की चीज़ें हों उसे वो एब्जॉर्ब करे, उस नंबर्स को और बढ़ाते जाए, और जो उसके डिसयूज़ की चीज़ें हों यानी कि जिस चीज़ को यूज़ ना कर सकती उसकी नंबर्स को घटाते जाएँ। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे वो बिल्ली जो थी वो जब स्क्रैचेस करती थी उसका क्या फ़ायदा, यानी कि वो तो डिसयूज़ है, उसका तो कोई इस्तेमाल ही नहीं है, लेकिन फिर भी वो डिसयूज़ ही करती, स्क्रैचेस ही करती जा रही है, वो क्लच पे पैर ही नहीं दबा रही है। इसका मतलब कि उन्होंने कहा था, ये नियम बताया था कि law of exercise में यूज़ में उसका नियम है कि, कि जो चीज़ें आपके इस्तेमाल के लिए ना उसे आप और ज़्यादा रिपीट कीजिए, ठीक है, उसे और ज़्यादा एब्जॉर्ब कीजिए, और जो डिसयूज़ की चीज़ें उसे छोड़ दीजिए। बिल्ली की बात है कि वो जो क्लचर पे था ना उसको दबाना पड़ेगा, उसको बार बार क्लचर के पास जाके उसे दबाना पड़ेगा, तभी वो क्या होगा, ओपन होगा। तो ये टोटल प्राइमरी नियम में थे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया। पहला क्या था भाई, law of readiness यानी कि तत्परता का नियम। दूसरा क्या था, law of effect यानी कि प्रभाव का नियम। और तीसरा क्या था, law of exercise यानी कि प्रयास का नियम। गाइज वेरी शॉर्टली देख लेते हैं सेकेंडरी लॉ यानी कि गौण नियम। गाइज अलग अलग किताबों में अलग अलग नंबर्स दिए हुए हैं। कुछ किताबों में आठ सेकेंडरी लॉज हैं, कुछ किताबों में सात सेकेंडरी लॉ हैं और कुछ किताबों में पांच सेकेंडरी लॉ हैं, यानी कि पांच गौण नियम। लेकिन ये पांच जो गौण नियम है वो प्रमुख गौण नियम है।
आठ भी नियम है कुछ किताबों में, लेकिन पांच तो सारी किताबों में है, ठीक है। तो वन बाय वन देख लेते हैं कि वो आठ गौण नियम कौन-कौन से हैं। ओके, सो गौण नियम में पहला नियम है लॉ ऑफ प्राइमेसी, यानी कि प्राथमिकता का नियम। प्राथमिकता का नियम ध्यान से देखिए। प्राथमिकता का नियम ये होता है कि जैसे कि नहीं कहते हैं कि first impression is the last impression, ठीक वैसे ही कि अगर क्लासरूम में बच्चे का आज फर्स्ट क्लास है ना, तो वो बहुत कंसंट्रेट होकर चीज़ों को पढ़ेगा, वो बाहरी के बारे में नहीं सोचेगा, वो हमेशा क्लास पे फोकस करेगा और क्लास में चल रही चीज़ों को फोकस करेगा। तो सेकेंडरी लॉर्ड थॉर्नडाइक ने कहा था कि लॉ ऑफ प्राइमेसी, प्राथमिकता का नियम, वो ऑब्वियसली चाहेगा कि मेरा आज का इंप्रेशन हमेशा के लिए इंप्रेशन अच्छा बना रहे। और जिस हिसाब से, जैसे कि फर्स्ट डे ही अगर आप स्टूडेंट को कॉम्प्लीमेंट दे दें कि तुम तो बहुत अच्छे हो, किस स्कूल में पढ़ के आए हो, वहाँ के मॉनिटर थे क्या, वहाँ के टॉपर थे क्या, तो वो खुश हो जाएगा कि यार मेरा रिस्पॉन्स, तो और ज़्यादा मेहनत करेगा वो। तो इसीलिए ये बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है लॉ ऑफ प्राइमेसी, यानी कि प्राथमिकता का नियम। पहला है लॉ ऑफ पार्शियल एक्टिविटीज़, आंशिक क्रियाओं का नियम, यानी कि आंशिक क्रिया। इसका क्या मतलब होता है, आंशिक क्रियाओं का नियम का क्या मतलब, यानी कि जो चीज़ों को ना शॉर्ट टर्म में डिवाइड कर देना, छोटे-छोटे चीज़ों में डिवाइड कर देना। जैसे कि मान लीजिए कोई बच्चा है जिसको टेबल आपको याद करानी है ट्वेंटी तक, अगर आपको उसको पहले दिन कह देते हैं कि भाई तू ट्वेंटी तक टेबल याद करके आ, यार वो नर्वस हो जाएगा, कैसे याद करके आएगा। तो थॉर्नडाइक के जो पार्शियलिटी, जो लॉ ऑफ पार्शियल एक्टिविटी है, इसको कहने का मतलब है कि आप उसको शॉर्ट में डिवाइड कर दें। फर्स्ट डे पाँच तक, सेकेंड डे या फर्स्ट वीक में फाइव टेब पाँच तक टेबल, फिर टेन तक, फिर फिफ्टीन तक, या इसके अलावा उसको शॉर्ट्स एक्टिविटीज़ कराया जाए, पार्शियल एक्टिविटीज़ कराया जाए। गौण नियम में तीसरा नियम है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नियम है बहु अनुक्रियाओं का नियम, यानी कि लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पॉन्स। इसमें क्या होता है, जो अधिगम करता है ना, करता है वो किसी चीज़ को सीखने के लिए ना बहुत सारी अनुक्रियाएं करता है, मल्टीपल रिस्पॉन्स करता है, और यह क्रियाएं तब तक चलती रहती है जब तक वो चीज़ों को सीख नहीं जाता, तब तक वो चीज़ों को ग्रहण नहीं कर लेता। तो ये था तीसरा नियम। ओके दोस्तों, सो गौण नियम में तीसरा नियम है सदृश अनुक्रियाओं का नियम, यानी कि द लॉ ऑफ सिमिलैरिटी और एनालॉजी। इसका मतलब ये होता है ना कि जो अधिगम करता है उसकी प्रीवियस नॉलेज कितना मैटर करती है। अगर मान लीजिए कि उसके, उसके अपने पास्ट में कोई ऐसी अनुक्रियाएं कर चुका होता है, उसके पास कोई ऐसा एक्सपीरियंस होता है जो वो नई अनुक्रियाओं को क्या करता है भाई, सीखने के लिए हेल्प करता है, सीखने के लिए क्या करता है और ज़्यादा मदद करता है, ठीक है। तो लॉ ऑफ सिमिलैरिटी और एनालॉजी यानी कि सदृश अनुक्रियाओं का नियम, ऐसी अनुक्रिया जो पहले कर चुका है और सिमिलैरिटी उसी के सदृश जब दूसरी अनुक्रियाएं करना होगा तो उसमें उसमें क्या होती है, मदद मिलती है, सीखने में उसको क्या होता है, हेल्प मिलता है। ओके, सो गौण नियम में अगला नियम है लॉ ऑफ रिसेंसी, यानी कि तत्कालीनता का नियम। अच्छा ये देखें, इसका मतलब ये होता है ना कि जो चीज़ें हम तुरंत के सीखे हुए होते हैं ना, वो हमें ज़्यादा, वो, वो हमें जल्दी से समझ आ जाती है और वो हमें ज़्यादा देर तक भी याद रहती है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कोई एक ऐसी चीज़ जो रिसेंटली हमारे साथ घटी हो, वो मतलब तत्कालीन हमारे साथ घटी हो, कोई ऐसी अनुक्रिया जो हमने रिसेंटली की हो, तो ऐसी कोई अनुक्रियाएं करने में क्या होती है, हमें और सरलता होती है और हमें आसानी होती है। सो गाइस अगला नियम है लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग यानी कि सहचर्यात्मक स्थानांतरण का नियम, इसका मतलब ये होता है, ये काफ़ी सिमिलर होता है, you know जो सिमिलैरिटी, जो सदृशता था और स्थानांतरण था, ये काफ़ी सिमिलर होता है। लेकिन इसमें फ़र्क ये है ना कि कोई एक ऐसी अनुक्रिया है जो आपने पास्ट में एज इट इज़ की हो और सेम उसी से मिलता जुलता आपको फ्यूचर में करना हो, तो उसकी सीखी हुई चीज़ों का आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थे गौण नियम। गौण नियम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी हमें ना, नाम कम से कम याद रखना है, ठीक है। जबकि प्रमुख नियम जो थे वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये टोटल्स गौण नियम थे और हमारे प्रमुख नियम तीन थे। प्रमुख नियम नंबर्स भी याद रखने हैं, ठीक है। और जो गौण नियम है उसके नंबर्स फ्लक्चुएट करते रहते हैं, वेरी करते रहते हैं, कुछ किताबों में अलग दिया जाता है और कुछ किताबों में अलग दिया जाता है। इस इस पूरे टॉपिक्स का जो लास्ट चीज़ है वो हम देख लेते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें पढ़ना क्यों है भाई, इसका क्लास में यूज़ क्या है, आखिर हमें क्यों पढ़ाया जा रहा है, तो क्लास में इसका यूज़ किया जा रहा है। अच्छा एक चीज़ बता दें, प्रयास एवं त्रुटि का मतलब कि गलती करो और सीखो, गलतियों से सीखो, गलतियों से सीखो, ठीक है। एक टीटी में क्वेश्चन ये आया था कि मंद बुद्धि के लिए, मंद बुद्धि के अधिगम का सिद्धांत किसने दिया था। मंद बुद्धि का मतलब वो इंसान जिसकी बुद्धि थोड़ी सी स्लो हो, थोड़ा सा कम हो, तो मंद बुद्धि क्या करेगा, वो कोई चीज़ें बहुत जल्दी नहीं कर पाएगा और एक्चुएट नहीं कर, वो क्या करेगा, गलती करेगा। तो याद रख लीजिए मंद बुद्धि का जो सिद्धांत है वो इसी सिद्धांत को कहा जाता है, मंद बुद्धि के लिए इसी सिद्धांत को क्या कहा जाता है, पालन किया जाता है, मतलब गलती करो और सीखो। तो यानी कि यह सिद्धांत क्या है भाई, मंद बुद्धियों के लिए कि उपयोगी है। तो कक्षा में अगर हम बात टॉपिक की कर लें कि utility in the class teaching, यानी कि कक्षा शिक्षण में उपयोगिता क्या है, तो पहला टॉपिक ये हो गया कि यह मंद बुद्धियों, मंद बुद्धि बालकों के शिक्षण में क्या आता है, उपयोगी होता है। बालक नहीं, हम लिखेंगे मंद बुद्धि अभ्यर्थियों, अभ्यर्थी ना अधिगमकर्ता लिख लो यार, मंद बुद्धि अभि बालक या बालिका, मंद, मंद बुद्धि अभि अधिगमकर्ता के ये क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट होता है। यानी कि जो डिसेबल्स जो चिल्ड्रंस होते हैं उनके लिए ये क्या होता है, यूज़फुल होता है। दूसरा, ये सीखने के तरीका को क्या बना देती है, और इजी बना जाती है, मतलब बच्चे के लिए और इजी हो जाती है भाई, गलती करते रहो और सीखते रहो, गलती करते रहो और सीखते रहो, यानी कि आसान बना देती है। दूसरा, उनको सीखने के लिए प्रोत्साहित करती है बच्चे को कि भाई ठीक है, हम तुम्हें पनिशमेंट नहीं दे रहे हैं, गलती कर रहे हो कोई बात नहीं, करते रहो लेकिन आगे सीखते रहना। तो ये क्या करती है, और उनसे प्रोत्साहित करती है, ठीक है। अच्छा, भाषा का शुद्ध उच्चारण इसी विधि से सीखा जाता है, क्योंकि बच्चे पता है शुरू में कुछ किस चीज़ों को कुछ और प्रोनाउंस कर रहे होते हैं, उन्हें कुछ और नाम से बुलाते हैं, लेकिन इससे धीरे धीरे गलती करेंगे और सीखेंगे। तो भाषा का शुद्ध उच्चारण भी इसी विधि के द्वारा सिखाया जाता है। और सबसे आखिरी में, आखिरी अभी बहुत सारे इंपॉर्टेंट हैं इस वीडियो में, बस आखिरी, सबसे आखिरी और इम्पोर्टेंट, ठीक है। इस यह विधि शिक्षक और बालक दोनों को क्या करती है, धैर्य प्रदान करती है। मतलब have patience and let the children commit the mistake as much as they want, okay. So आप पेशेंस रखें, मतलब धैर्य रखें, बच्चे को थोड़ी गलती करने दें तो वो धीरे धीरे सीख जाएगा, ठीक है। तो गाइस ये था बस छोटा सा, मतलब मैंने पढ़ा था, मैंने वीडियो बना दिया, आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा, देख लो। अच्छा एक चीज़ मैं कर रहा हूँ ना, इंग्लिश और हिंदी में मैं एक नोट्स बना रहा हूँ। ये जो थॉर्नडाइक के जो भी कॉन्सेप्ट हैं, बहुत बेहतरीन नोट्स बनाऊंगा, बहुत मेहनत करके, कई किताबों का कई किताबों का रेफरेंस लेके, ठीक है, एक नोट्स बना रहा हूँ पीडीएफ फॉर्म में, मैं नीचे शायद डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा या फिर हाँ डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। और मैं वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना और बहुत ही बेहतरीन नोट्स है, उसे प्रेफर करना। और आपके पास भी कोई सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में बताना, बाकी लाइक और सब्सक्राइब तो मार ही देना, ठीक है। तो जय हिंद जय भारत, पढ़ते रहो, पढ़ाते रहो, सीखते रहो, सिखाते रहो। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, good night.